तो दोस्तों आज की जो ये वीडियो है वो काफी कमाल के टॉपिक पर होने वाली है। बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि क्या हमको भी डेली एक वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करनी चाहिए, क्या यही यूट्यूब चैनल की ग्रोथ का सीक्रेट है? और सबसे बड़ी बात भाई, मैं अपने चैनल पर तब से चैनल बनाया अब तक डेली एक वीडियो अपलोड करता हूं, वो कैसे पॉसिबल कर पाता हूं, सारी की सारी चीजें, सारी की सारी कंफ्यूजन क्लियर करने वाला हूं आज की इस वीडियो में। और आपको बताऊंगा कि आपको क्यों डेली एक वीडियो अपलोड करनी चाहिए, कब करनी चाहिए और कब नहीं करनी चाहिए। अपना पूरे पांच साल का एक्सपीरियंस डालने वाला हूं सिर्फ इस एक ही वीडियो में। तो वीडियो को कंप्लीट देखेगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट आपको यहाँ पे मिलते रहते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं योगी योगेंद्र, आप देख रहे हैं technical Yogi, no drama no clickbait only tech. दोस्तों यहाँ पे सबसे पहला जो सवाल है जो लोग मुझसे बहुत करते हैं वो करते हैं कि सर आप डेली एक वीडियो कैसे अपलोड कर पाते हैं। तो मैं आपको बता दूं, हालांकि मैं बहुत ज्यादा ट्रैवल करता हूं, अभी भी मैं ये समझ लीजिए अभी तीन दिन पहले ही मैं अपने स्टूडियो में आया हूं, इससे पहले दस दिन मैं बाहर था, लेकिन मेरा जो वीडियो है वो आपको डेली मिल रहा होगा। अब यहां पे मैं इसको मैनेज कैसे करता हूं, सबसे बड़ी बात तो यही समझ लेते हैं। तो देखिए, मेरे को पांच साल हो गए हैं काम करते करते, तो मुझे भी एक आदत पड़ गई है कि यार मुझे एक डेली वीडियो बनाना है, क्योंकि मैं एक जो अपना यूट्यूब का वर्क है उसके लिए डेडिकेटेड हूं और मैं एक फुल टाइम यूट्यूबर हूं। बीच में एक बार हुआ था कि मैंने एक दिन कोई वीडियो अपलोड नहीं किया तो लोगों ने दूसरी वीडियो पर जाके कमेंट किया कि सर आज आपकी वीडियो नहीं आई। यानी लोगों को भी ये हैबिट है, आपको लोग भी चाहते हैं कि मैं डेली एक वीडियो अपलोड करूं ताकि आपको एक नई वीडियो देखने को मिले। तो मैंने क्या किया, फिर सेकंड डे दो वीडियो अपलोड करी। तो जब से मैंने चैनल बनाया तब से अब तक मैं डेली एक वीडियो अपलोड करता हूं। और अगर मान लो दो तीन दिन ऐसे भी रहे हो जब मैंने नहीं किया तो सेकंड डे मैंने दो वीडियो अपलोड की होगी। लेकिन यह फैक्ट है कि जितने दिन मेरे चैनल को बने हुए हैं उससे कहीं ज्यादा वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड हो चुकी है। मैनेज कैसे करता हूं वो बता देता हूं। मैं जब भी कहीं ट्रैवल करने जाता हूं, मान लीजिए मुझे दस दिन का ट्रैवल करना है, तो मैं कम से कम बारह वीडियो एडवांस में बना के शेड्यूल करके या फिर अनलिस्टेड करके ही जाता हूं। इवन मैं एक बार डेढ़ महीने के लिए ट्रैवल पे गया था तो मैं पैंतालीस वीडियो मतलब अनलिस्टेड करके गया था। उस टाइम शेड्यूल का फीचर नहीं था, बहुत पहले की बात है, अनलिस्टेड करके गया था और डेली मेरी एक वीडियो आती रही। तो ये एक डेडिकेशन है मेरा मेरे वर्क के प्रति, समझ गए आप। अब दूसरी बात करते हैं, क्या डेली एक वीडियो अपलोड करना जरूरी है? तो देखिए, पहली बात, इस बात का जवाब देने से पहले हमको एक बात समझना बहुत जरूरी है कि भाई हर कैटेगरी में आप डेली एक वीडियो अपलोड नहीं कर सकते। मान लीजिए आपका कोई टेक कैटेगरी है, आपका टेक न्यूज का चैनल है, या आपका सिर्फ न्यूज का ही चैनल है, या फिर आप डेली करंट अफेयर्स के बारे में बात करते हैं, आपका एजुकेशन का चैनल है, या आपका डेली व्लॉगिंग का चैनल है। ऐसी कैटेगरीज में आप डेली वीडियो बना सकते हैं और अपलोड कर सकते हैं। लेकिन मान लीजिए आपका जो कंटेंट है वो ऐसा कंटेंट है जिसमें आपको बहुत ज्यादा सिनेमैटिक शॉट यूज करने पड़ते हैं, काफी ज्यादा बीरोल शॉट्स होते हैं, और आपका जो मतलब वीडियो है वो ऐसा होता है जिसकी स्क्रिप्ट लिखनी पड़ेगी, एक अच्छा कॉमेडी वीडियो है जिसमें काफ़ी सारी मतलब कास्ट होती है, मतलब एक बंदा नहीं है, चार पांच लोग हैं और वो अलग अलग मिलके पूरा एक शॉर्ट फिल्म बना रहे हैं। इस तरह का जो कंटेंट होता है उसको भाई बनाने में दो तीन दिन लग जाते हैं। तो सिंपल सी बात, आप कितना भी कोशिश कर ले डेली एक वीडियो अपलोड नहीं कर सकते। तो कुल मिला के आप अपने चैनल की कैटेगरी को समझे कि भाई आपकी कैटेगरी क्या है। अगर आपकी कैटेगरी ऐसी है जहां पे डेली वीडियो अपलोड करनी चाहिए तो वहां पे करें, और जिस कैटेगरी में नहीं कर सकते वहां पे आप कभी-कभी वीडियो अपलोड कर सकते हैं। बात करेंगे ग्रोथ की, दोनों में से किसकी ग्रोथ पहले होगी, तो ये बिल्कुल भी कंफर्म नहीं है। हो सकता है डेली वीडियो बनाने वाले की ग्रोथ पहले हो जाए, हो सकता है कभी-कभी वीडियो बनाने वाले की ग्रोथ पहले हो जाए। डिपेंड करता है कि आपकी स्ट्रेटेजी क्या है अपने चैनल को रन करने की, आपका कंटेंट क्या है, आपकी कंटेंट की क्वालिटी क्या है, और आपका कंटेंट को जो बनाते हो आप उसमें वो कितना टाइम मांगता है। सिंपल। अब यहां पे बात करते हैं, अगर मान लीजिए आप एक नया चैनल बना रहे हैं तो मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि आप ज्यादा से ज्यादा वीडियो अपलोड करें, क्योंकि जब आप एक नया चैनल बनाते हैं तो आपके पास कोई ऑडियंस नहीं होती है, आप जीरो ऑडियंस से अपना चैनल स्टार्ट करते हैं। तो आप जितना भी आप वीडियो बनाएंगे उनमें से कोई ना कोई वीडियो तो यूट्यूब रिकमेंड लोगों को करेगा ही करेगा, जिससे आपको जो है ऑडियंस मिलेगी और आप कंटिन्यू काम कर पाएंगे। सिंपल। तो यहां पे आप स्टार्टिंग में ज्यादा वीडियोस अपलोड करें, बाद में भले ही आप वीडियोस की फ्रिक्वेंसी कम कर सकते हैं। अब यहां पे एक चीज और भी होती है कि जो डेली वीडियो अपलोड करते हैं, जैसे मैं डेली ही वीडियो अपलोड करता हूं तो मेरी हर वीडियो पर अच्छे व्यूज नहीं आते, क्योंकि अगर आप डेली वीडियो करेंगे अपलोड तो वहां पे आप सारी वीडियो बेहतर नहीं बना सकते, सारी वीडियो अपनी ऑडियंस के अकॉर्डिंग नहीं बना सकते। कुछ ऐसी वीडियो भी आप बनाओगे जो आपकी सभी ऑडियंस पसंद नहीं करेगी तो वो वीडियो डाउन रहेगी, और जो अपनी ऑडियंस के अकॉर्डिंग वीडियो बनाओगे उन पर व्यूज ज्यादा आएंगे। तो ये एक चीज होती है। मैंने बीच में कई बार कोशिश की कि मैं डेली वीडियो नहीं बनाऊंगा, एक दिन छोड़ के एक दिन बनाऊंगा, लेकिन फिर बहुत सारे कमेंट आए कि आज आपका सर वीडियो नहीं आया। तो अब बात यह है कि मेरी ऑडियंस को भी आदत हो गई है, यानी आप लोगों को, और मुझे भी डेली एक वीडियो अपलोड करने की आदत हो गई है। लेकिन अगर आप एक नया चैनल स्टार्ट कर रहे हैं और आपका चैनल कुछ ऐसी कैटेगरी में जहां पे आप डेली वीडियो बना सकते हैं, तो आपको ज्यादा से ज्यादा वीडियो बनानी चाहिए। जब आपके पास ऑडियंस हो जाए तो आप अपने कंटेंट की क्वालिटी को काफी ज्यादा इंप्रूव करें। और हाँ, आप चाहें तो एक दिन छोड़ के या फिर सप्ताह में दो दिन या सप्ताह में एक दिन भी वीडियो अपलोड कर सकते हैं। डिपेंड सिर्फ एक ही चीज पे करेगा कि आपका जो वीडियो है वो बनने में कितना समय लेता है। तो I think ये सारी कंफ्यूजन आपकी क्लियर हो गई होगी। अब मैं डेली वीडियो अपलोड क्यों करता हूं उसके बारे में आपको पता चल गया होगा, क्योंकि यूट्यूब मुझे पसंद है, मेरा एक मतलब मेरा डेडिकेशन है अपने यूट्यूब के वर्क के प्रति, और मुझे भी डेली वीडियो बनाने की आदत हो गई है। बाकी आप बताइए, आप अपने चैनल पर डेली वीडियो अपलोड करते हैं या फिर कब कब करते हैं, और आपका चैनल किस कैटेगरी का है। अगर वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक शेयर कर देना, चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे भी क्लिक कर देना। इसी तरह का कंटेंट आपको यहाँ पे मिलता रहेगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।